हेलो बच्चों, मैं आशा करता हूँ कि आप सब बहुत अच्छे हैं। आइए प्रश्न देखते हैं। यदि किसी रैखिक समीकरण का हल माइनस दो दो ज़ीरो ज़ीरो और दो माइनस दो है तो समीकरण क्या है? हमें यहाँ पे तीन हल दिए हुए हैं और हमें समीकरण बताना है कि इन चारों में से कौन सा समीकरण है। तो आइए इनको सॉल्व करके देखते हैं। अगर मैं पहली वाले समीकरण में इनकी वैल्यूज़ डालूँगा तो मेरे पास आंसर आएगा। उसी तरीके से मैं सब में डाल डाल के एक बार ही चेक करता हूँ। तो जैसे जो पहला वाला है हमारे पास y minus x equal to zero, अगर मैंने इसके अंदर पहला वाला जो हमारा हल दिया हुआ है ये डालेंगे समाधान, तो minus two minus of two equal to minus चार, लेकिन ये ज़ीरो के बराबर नहीं है तो इसका तो हल नहीं है ये। आइए दूसरे वाले का देखते हैं, x plus y equal to zero, x की जगह जब मैंने डाला माइनस टू और y की जगह मैंने डाला टू, तो इसका आंसर आ गया ज़ीरो। तो ये तो इसका तो है, मैं पहला वाले का तो हल ये है। दूसरे वाले का देखें कि zero plus zero equal to zero, इसका भी है। तीसरा वाला डाल के देखते हैं, x plus y equal to zero और two plus minus two equal to zero, ओह हमें दिखेगा कि यहाँ पर भी ज़ीरो आ रहा है आंसर। तो जो दूसरा वाला समीकरण है उसके ये तीनों हल हैं हमारे पास जो दिए हुए हैं। अगर आप चेक करना चाहते हैं तो आप इन दोनों में भी वैल्यूज़ डाल के देख सकते हैं, लेकिन इन दोनों में उत्तर हमारा कुछ और आएगा, इसीलिए इसका आंसर बी है।